देखिए AI यानी कि artificial intelligence हमारे बीच इस कदर घुस गई है कि कहीं ना कहीं अब वो एक आम इंसान की लाइफ को हैम्पर कर रही है, कहीं ना कहीं एक आम इंसान की प्राइवेसी को हैम्पर कर रही है। क्योंकि अगर बात करें हम चैट बॉट की, अगर हम बात करें चैट जीटीपी की, तो लोग उसका भरपूर तरीके से इस्तेमाल करें। इस्तेमाल के साथ साथ वो अपनी पर्सनल चीज़ें भी इन सब पर शेयर करते हैं। लेकिन लेकिन अब गूगल ने इस पर कड़ा कदम उठाया है। गूगल ने क्या कहा है, AI को लेकर क्या कदम उठाया है, इसकी आपको विस्तार पूर्वक जानकारी देने वाले हैं। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। देखिए, सबसे पहले अगर हम आपको बताएं तो इंटरनेट चलाने के दौरान गूगल का इस्तेमाल करना बेहद आम सी बात है। हालांकि अब गूगल को चलाते समय सावधानी बरतने का समय आ गया है। दरअसल दुनिया के सबसे बड़े सर्च इंजन में से एक गूगल ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को अपडेट कर दिया है। अब कंपनी किसी के भी उपलब्ध डेटा का इस्तेमाल यानी कि AI बेस्ट प्रोडक्ट्स और सर्विस और को और बेहतर करने के लिए ये अपडेट किया गया है। अमेरिकी टेक कंपनी की पॉलिसी में बदलाव एक जुलाई से किया गया है। AI की दुनिया में माइक्रोसॉफ्ट ने चैट जीटीपी और बिंग AI के दम का काफ़ी मजबूत पैठ बनाई है। गूगल का माइक्रोसॉफ्ट से सीधे एक कंपटीशन है। दिग्गज सर्च इंजन गूगल जो बार्ड AI और क्लाउड AI जैसे artificial intelligence टूल के साथ माइक्रोसॉफ्ट की टक्कर लेता है। इसी तरह से आप प्रोडक्ट को बेहतर बनाने के लिए ये प्राइवेट पॉलिसी जो है इसमें बदलाव किया गया है। प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट करके गूगल ने यूजर समेत सबको क्लियर किया है कि वो किसी भी तरह का डेटा इस्तेमाल नहीं करेगा। पब्लिक डोमेन डोमेन में शामिल ऑनलाइन जो डेटा है उसको सीधे या फिर दूसरे पब्लिक सोर्स के जरिए AI प्रोडक्ट्स को ट्रैक करने में इस्तेमाल होगा। गूगल जो भी मौजूदा AI सिस्टम पर काम कर रहा है, इनमें बदलावों में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा लोगों को मिल सकता है। अब क्या-क्या फ़ायदा मिल सकता है, क्या ये पूरी जानकारी है, इस पर आपको थोड़ी अगर और अपडेट दें तो ये अपडेट ऐसे समय पर सामने आया है जो गूगल द्वारा किया गया है, जब चैट जीपीटी को बनाने वाली कंपनी ओपन AI पर एक केस दर्ज हुआ। दरअसल चैट जीटीपी डिलीवर पर आरोप है कि वो इंटरनेट के जरिए यूजर्स की प्राइवेट इंफॉर्मेशन को अपने AI टूल के जरिए इस्तेमाल करता है। ऐसा दावा किया गया कि ओपन AI ने सोशल मीडिया के कई लाखों कमेंट्स का डेटा यूज किया है। अब इतना ही नहीं, ओपन AI पर सोशल मीडिया के अलावा ब्लॉग और विकिपीडिया से भी डेटा लेने का आरोप है। यूजर्स की मर्जी के बिना उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल चैट जीटीपी को बेहतर बनाने के लिए किया गया ताकि वो बढ़िया रिस्पॉन्स दे पाए। बता दें कि चैट जीटीपी और AI चैटबॉट हैं जो किसी भी सवाल का जो इंसानों को है वो सही तरीके से जवाब दे देते हैं। लेकिन अब गूगल ने इस तब, इस पर हस्तक्षेप किया है। गूगल ने एक नई अपडेट लाई है। इस अपडेट के जरिए जो AI जो चैट जीटीपी है या फिर चैट बॉट है, इन सबसे कहीं ना कहीं आपका डेटा बाहर नहीं निकलेगा। ये अपडेट आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकती है क्योंकि ऐसी खबरें लगातार सामने आ रही हैं जहाँ पे AI के ज़रिए लोगों की personal data, personal information, personal जो उनकी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन है, इतना ही नहीं उनकी मेंटल हेल्थ, उनकी हेल्थ के रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है, उनकी लोकेशन की जो इन्फॉर्मेशन है, ये सब लीक होने की खबरें लगातार सामने आ रही थी और इस पर अब बड़ा एक्शन लिया गया है। चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, अभी के लिए इजाजत दीजिए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल ना जाएं। आप इंडिया समाचार 27 के साथ जुड़े थे, मैं हूं आपके साथ स्वाति ठाकुर।